हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आई होप सब बहुत बढ़िया होंगे। बच्चों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना second chapter accounting process. Accounting process के अंदर हम सीखेंगे कि अकाउंटिंग किस तरीके से काम करती है, यानी कि हम ये देखेंगे कि सबसे पहले जर्नल एंट्री होती है, उसके बाद लेजर पोस्टिंग होती है एंड सो ऑन। तो इसके अंदर जो हमारा सबसे पहला चैप्टर है that is known as journal entries. Journal entries क्या है और किस तरीके से बनाई जाती हैं, आज हमें इन्हीं चीजों के ऊपर डिस्कशन करना है। तो बच्चों, जर्नल एंट्री बनाने के लिए हमें अकाउंटिंग के दो रूल फॉलो करने पड़ते हैं, जिसको कि हम कहते हैं डेबिट और क्रेडिट। और ये डेबिट और क्रेडिट अकाउंट्स के अंदर वही मायने रखते हैं जो कि मैथमेटिक्स के अंदर प्लस और माइनस रखते हैं। मतलब मैं आपको सिर्फ रेलेवेंस बताने की कोशिश कर रहा हूं, मैं ये कतई नहीं कह रहा हूं कि प्लस और माइनस का जो काम मैथमेटिक्स के अंदर होता है, अकाउंट्स का वही, अकाउंट्स के अंदर वही काम डेबिट और क्रेडिट भी करते हैं। यानी कि कहने का सिर्फ और सिर्फ इतना सा मतलब है कि प्लस से हर चीज हम ऐड कर देते हैं और माइनस से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, लेकिन यह जरूरी नहीं है, क्योंकि बहुत से टीचर अपनी अकाउंट्स की क्लासेस में यही बताते हैं कि डेबिट का मतलब प्लस है और क्रेडिट का मतलब माइनस है, जो कि एकदम गलत है। तो बच्चों, सबसे पहले मैं आप लोगों के दिमाग से जितना भी कूड़ा है उस चीज को बाहर कर देना चाहता हूं। आपको जितना मैं बताऊं आप उतना ही ध्यान रखेंगे और उसी तरीके से सीखेंगे, तो जो भी आपने गलतियां अगर पास्ट में की हैं तो आप उसको दोहराएंगे नहीं। तो बच्चों, Journal Entries के रूल को सीखने के लिए हमें डेबिट और क्रेडिट के रूल्स को सीखना पड़ेगा, तभी हम Journal Entries बना पाएंगे। ठीक है, तो क्या है ये डेबिट और क्रेडिट के रूल्स, आइए सीखते हैं। देखिएगा बच्चों, हमारे पास में rules of debit and credit मैंने आप लोगों के लिए लिखा है बोर्ड पे। दो तरीके से बनाए जाते हैं ये rules of debit and credit, traditional और मॉडर्न अप्रोच। दो अप्रोच हैं हमारे पास में जो कि काम करती हैं। ठीक है जी, ट्रेडिशनल अप्रोच को अभी हम सीखेंगे और थोड़ी देर बाद हम सीखेंगे किसको, मॉडर्न अप्रोच को। ट्रेडिशनल अप्रोच के अंदर क्या कहा गया है? ट्रेडिशनल अप्रोच के अंदर कहा गया है कि हम अपने अकाउंट्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, नंबर वन पर्सनल अकाउंट और नंबर टू इम्पर्सनल अकाउंट। यानी कि पर्सनल अकाउंट और इम्पर्सनल अकाउंट, हमने इसे दो कैटेगरी में कैटेगराइज कर लिया है। और पर्सनल अकाउंट के अंदर क्या-क्या आता है वो जरा ध्यान दीजिए।
हमारे पास सबसे पहला आता है नेचुरल पर्सन। नेचुरल पर्सन कौन होते हैं? नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, जैसे मैं, जैसे आप, जैसे हमारे पड़ोसी, जो भी नेचुरल ह्यूमन बीइंग है उनके ऊपर पर्सनल अकाउंट, उनको हम पर्सनल अकाउंट में डालते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा यहां पे आर्टिफिशियल पर्सन भी आते हैं। आर्टिफिशियल पर्सन का मतलब क्या है? जैसे कि कोई कंपनी, जैसे कि कोई सोसाइटी, जैसे कि कोई कंपनी, जैसे कि कोई सोसाइटी, ये क्या है? आर्टिफिशियल पर्सन है। आपने कंपनी की डेफिनेशन के अंदर पढ़ा होगा, तो कंपनी क्या है? आर्टिफिशियल पर्सन है। हमारी आरडब्ल्यूए क्या है? सोसाइटी है। तो ये क्या होते हैं? ये उसी तरीके से, जैसे अगर मान लीजिए मैंने किसी कंपनी का अकाउंट, कंपनी का अकाउंट बनाना है, तो वो आर्टिफिशियल पर्सन के अंदर पर्सनल अकाउंट के अंदर लाई करेगी। ओके, और लास्ट है रिप्रेजेंटेटिव। रिप्रेजेंटेटिव क्या होते हैं इसको थोड़ी देर में समझेंगे। तो सर अभी के लिए आप इतना ही समझिए कि हमने क्या किया, ट्रेडिशनल अप्रोच को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक तो पर्सनल अकाउंट में और एक इम्पर्सनल अकाउंट में। ओके, तो पर्सनल अकाउंट के अंदर क्या चीजें आती हैं? नेचुरल पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन और रिप्रेजेंटेटिव पर्सन। ओके, तो यहां पे नेचुरल पर्सन के अंदर आम लोग, जिसको कि ह्यूमन बीइंग भी कहा जा सकता है, जैसे राम, श्याम या फिर डेटर्स और क्रेडिटर्स, ये क्या होते हैं? ये पर्सनल अकाउंट के अंदर आते हैं क्योंकि ये नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है। और आर्टिफिशियल पर्सन के अंदर कंपनी और सोसाइटी आती है और रिप्रेजेंटेटिव को अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे। अच्छा जी, इसके बाद में इम्पर्सनल के अंदर हमारे पास में जो आते हैं उसमें एक है रियल। इसको हम दो क्लास में क्लासिफाई कर सकते हैं। इम्पर्सनल अकाउंट्स को हम दो क्लासेस में क्लासिफाई कर सकते हैं। क्या है ये? एक तो रियल अकाउंट और एक नॉमिनल अकाउंट। रियल अकाउंट्स के अंदर कौन-कौन सी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की जाती हैं या फिर रियल अकाउंट किससे रिलेटेड होता है, तो आप इसको लिख सकते हैं related to, related to all assets, all assets. अब इस एसेट्स के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं? जैसे कि आपका फर्नीचर हुआ, जैसे कि आपकी बिल्डिंग हुई, जैसे कि आपका लैंड हुआ, जैसे कि आपकी गुडविल हुई। तो जितने भी हमारे एसेट्स हैं सारे के सारे, जैसे कि हमारा कैश हुआ, सारे के सारे इसके अंदर आ जाते हैं। लेकिन याद रखिएगा इसमें नहीं आते, क्या नहीं आते? सारे के सारे एसेट्स आएंगे except, except bank and debtors. क्या नहीं आएगा? एक तो बैंक नहीं आएगा और एक डेटर्स नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे सर ये? देखो बैंक क्या है? आर्टिफिशियल पर्सन है, और आर्टिफिशियल पर्सन को तो हम पहले ही ले चुके हैं, तो जिसको हम पहले से ही अपनी कैलकुलेशन के अंदर ले चुके हैं उसको दोबारा से नहीं ले सकते।
तो आर्टिफिशियल पर्सन है बैंक, इसलिए बैंक नहीं आता। और दूसरा क्या है हमारे पास में? दूसरा है हमारा डेटर्स। डेटर का नाम होगा कोई ना कोई, जिसको भी हम क्रेडिट पे सेल करते हैं, वो क्या होते हैं? हमारे डेटर्स होते हैं, और उसका कोई ना कोई नाम होता है, राम, श्याम, मोहन, सोहन। तो वो कहां आ जाते हैं? वो आ जाते हैं मेरे नेचुरल पर्सन के अंदर। वो कहां आ जाते हैं? मेरे नेचुरल पर्सन के अंदर। तो जब नेचुरल पर्सन के अंदर ऑलरेडी राम, श्याम, मोहन यानी कि डेटर्स आ चुके हैं, तो अलग से मैं इनको कहीं और नहीं डाल सकता। इसलिए याद रखिएगा कि रियल अकाउंट के अंदर सारे के सारे एसेट्स हमारे आ जाएंगे, सिवाय किसके? बैंक्स और डेटर्स को छोड़कर। यानी कि real account is related to all assets except bank and debtors. Okay, अब देखिएगा नॉमिनल अकाउंट। अब ये नॉमिनल अकाउंट किससे रिलेटेड है? The account, this account is related to, it is related to all incomes and expenses. ठीक है जी, जितने भी इनकम या एक्सपेंसेस हैं, जैसे कि हमारी सेल्स है, जैसे कि हमारी कमीशन है, ठीक है जी, इनको हम क्या कह सकते हैं? ये हमारे इनकम्स हैं। और हमारे एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस के अंदर इलेक्ट्रिसिटी बिल्स हो गया, रेंट पेड हो गया। तो अगर हम बात करते हैं किसी भी इनकम या एक्सपेंस की, तो बच्चों उसके ऊपर किस चीज के रूल, किसके रूल फॉलो करेंगे हम? नॉमिनल अकाउंट के। तो अभी तक हमने क्या देखा? अभी तक हमने देखा कि सर हमने ट्रेडिशनल अप्रोच और मॉडर्न अप्रोच, दो अप्रोच है हमारे पास में रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के अंदर, rules of debit and credit के अंदर। ठीक है, मॉडर्न अप्रोच अभी थोड़ी देर में देखेंगे। ट्रेडिशनल अप्रोच को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, पर्सनल और इम्पर्सनल। पर्सनल अकाउंट के अंदर तीन तरीके के हमारे जो पर्सन है वो आते हैं, number one natural person, number two artificial person और नंबर थ्री रिप्रेजेंटेटिव पर्सन, जो कि अभी तक हमें रिप्रेजेंटेटिव पर्सन नहीं पता। खैर, इसके बाद में हमारे पास में इम्पर्सनल को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, रियल और नॉमिनल अकाउंट के अंदर। Real accounts are related to, real accounts are related to all assets except bank and debtors. Except bank and debtors क्यों? क्योंकि वो तो पहले ही आर्टिफिशियल पर्सन और नेचुरल पर्सन के अंदर आ चुके हैं। इसके बाद में नॉमिनल अकाउंट के अंदर कौन-कौन सी चीजें आती हैं? सारी इनकम और सारे एक्सपेंसेस, यानी कि इनकम और एक्सपेंसेस से रिलेटेड जितनी भी चीजें होंगी उसके ऊपर नॉमिनल अकाउंट के डेबिट और क्रेडिट के रूल्स जो होंगे वो अप्लाई होंगे। अच्छा जी सर, हमने एक चीज अभी तक छोड़ के रखी हुई थी, रिप्रेजेंटेटिव पर्सन। ये रिप्रेजेंटेटिव पर्सन क्या है? रिप्रेजेंटेटिव पर्सन को मैंने इसलिए रोक के रखा हुआ था क्योंकि इसके लिए मुझे आपको नॉमिनल अकाउंट बताना था।
नॉमिनल अकाउंट बताना था। पहले मुझे नॉमिनल अकाउंट बनाना, बताना था, उसके बाद मुझे रिप्रेजेंटेटिव पर्सन बताना था। अब देखिए आप लोगों को पता लग गया कि नॉमिनल अकाउंट के अंदर क्या आते हैं, सारे के सारे इनकम और सारे के सारे एक्सपेंसेस। रिप्रेजेंटेटिव पर्सन के अंदर इन्हीं इनकम और एक्सपेंसेस के ऊपर लगा हुआ अफिक्स या प्रीफिक्स, सफिक्स या प्रीफिक्स, ठीक है जी, अगर कोई भी होता है, जैसे कि मान लीजिए आपने बोला कमीशन, कमीशन रिसीव्ड, तो यह हमें पता लगता है क्या कमीशन रिसीव्ड हमारी इनकम है। लेकिन अगर मैं बोलता हूँ कमीशन रिसीव्ड इन एडवांस, तो ये जो इन एडवांस इसके साथ में अलग से लग गया ना, जो हमारे पास में ये इन एडवांस लग गया या हमारा आउटस्टैंडिंग लग गया, तो ये जो हमारे प्रीफिक्स या सफिक्स जिन चीजों के साथ में इनकम और एक्सपेंडिचर्स के ऊपर लगे होते हैं, उनको हम कहां लेते हैं, उनको हम लेते हैं रिप्रेजेंटेटिव पर्सन्स के अंदर। तो आप यहां पे इसके एग्जाम्पल के वे में लिख सकते हैं, आप इसके एग्जाम्पल के वे में लिख सकते हैं क्या, आउटस्टैंडिंग सैलरी। अब आपको पता है ना कि सैलरी क्या है, सैलरी हमारा एक्सपेंस है, लेकिन अगर इसके आगे आउटस्टैंडिंग वर्ड लगा हुआ है तो ये नॉमिनल अकाउंट में नहीं जाएगा, ये कहां जाएगा, ये जाएगा पर्सनल अकाउंट के अंदर। ये कहां जाएगा, पर्सनल अकाउंट के अंदर, क्योंकि ये आ रहा है कहां पे, रिप्रेजेंटेटिव पर्सन के अंदर। ठीक इसी तरीके से मान लीजिए मेरे पास में लिखा हुआ है कि मैंने rent, rent paid in advance, rent paid in advance, तो ये जो एडवांस वर्ड मैंने अलग से लिखा है, जो एडवांस वर्ड मैंने अलग से लिखा है, इसकी ही वजह से ये कहां नहीं, नॉमिनल अकाउंट में ना आकर के कहां आ जाएगा, अब पर्सनल अकाउंट के अंदर आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये हमारे को हमने कैटेगराइज किया अपने पर्सनल, रियल और नॉमिनल के अंदर। अब हम सीखेंगे कि एग्जैक्टली इसके रूल्स हैं क्या। अब हमें क्या देखना पड़ेगा, इसके रूल्स चेक करने पड़ेंगे। तो रूल्स हमें पहले लिखने पड़ेंगे। तो मैं इसको यहां से रब कर देता हूं। पर्सनल अकाउंट के रूल्स क्या हैं ये हम लिखेंगे, और उसके बाद में रियल अकाउंट के रूल क्या है वो लिखेंगे, और फिर लास्ट में नॉमिनल अकाउंट के रूल लिखेंगे। ओके, चलिए इसको यहां से रब कर दूं। I hope आप लोगों ने इसको साथ के साथ जो है वो लिख लिया होगा, और अगर नहीं लिखा था अब तक तो आप वीडियो को रिवाइंड करके पॉज करके लिख सकते हैं। चलिए, पर्सनल अकाउंट के रूल्स क्या कहते हैं? पर्सनल अकाउंट के रूल्स कहते हैं debit the receiver, DR stands for debit, debit the receiver, अगर कोई पर्सन जो है वो रिसीवर है किसी भी चीज का, चाहे कैश का चाहे गुड्स का, तो उसको क्या किया जाएगा? डेबिट किया जाएगा। ये लिखा है कहां पे? Rules of debit and credit में। और credit the giver, credit the giver, यानी कि अगर किसी पर्सन ने कुछ दिया है और वो पर्सन पर्सनल अकाउंट के अंदर ही आएगा, ठीक है, तो उसको हम कहां लिखेंगे? क्रेडिट साइड पे लिखेंगे। तो हमारा रूल क्या है? Debit the receiver, credit the giver, ठीक है, यानी कि रिसीव करने वाला डेबिट होगा और देने वाला क्या होगा? क्रेडिट होगा। Okay, real account, these accounts are related to assets except bank and debtors. Okay, तो रियल अकाउंट के रूल्स क्या कहते हैं? Debit what comes in, debit what comes in and credit what goes out. पहले हम रूल्स लिख लेते हैं, उसके बाद में एग्जांपल से सीख भी लेंगे कि जर्नल एंट्री फॉर्म कैसे होती है। Debit what comes in and credit what goes out, यानी कि हर उस चीज को मैं डेबिट करूंगा अगर वो एसेट है, अगर वो एसेट है तो हर उस चीज एसेट को मैं ऐड यानी कि डेबिट कर दूंगा, मैं डेबिट कर दूंगा, ठीक है, अगर वो आ रही है तो, और अगर वो जा रही है तो वो क्या होगी? क्रेडिट होगी। तो debit what comes in and credit what goes out. Okay, इसके बाद में हमारे नॉमिनल अकाउंट के rule. Nominal accounts are related to all expenses and incomes. तो हम बोलते हैं debit all expenses and losses, debit all expenses and losses and credit all incomes and gains. यानी कि अगर कोई एक्सपेंस या लॉस हुआ है तो ट्रांजैक्शन के अंदर इसको मैं डेबिट साइड पे लिखूंगा, और अगर कोई इनकम या फिर कोई गेन हुआ है तो उसको मैं क्रेडिट साइड पे लिखूंगा। आप इसको अच्छे से नोट कर लीजिए, मैं आपकी स्क्रीन से आउट हो जाता हूं, ठीक है जी। तो आप इसको अच्छे से वीडियो को पॉज करके भी आप इसको नोट कर सकते हैं। ओके, चलिए अब हम क्या करते हैं, इसको यहां से रब कर देते हैं। I hope आप लोगों ने लिख लिया होगा, ठीक है जी। तो अब हम देखेंगे कि डेबिट एंड क्रेडिट के रूल्स काम किस तरीके से करते हैं। तो इसके लिए मुझे स्पेस की जरूरत है, मैंने यहां से इसको हटा दिया, ठीक है जी। और मुझे अपने माइंड में क्या रूल्स को हमेशा रखना है, मुझे अपने माइंड में रूल्स को रखना है, ठीक। देखिएगा अब जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था अकाउंटिंग इक्वेशंस के अंदर, अकाउंटिंग इक्वेशंस के अंदर तो हमें यह तो पता लग जाता है कि भाई कौन सी दो चीजें हैं जिसके की ऊपर इफेक्ट पड़ रहे हैं। तो सबसे पहली चीज जो मैं ले रहा हूं, यहां पे क्या ले रहा हूं, एक ट्रांजैक्शन ले रहा हूं, एक एग्जांपल ले रहा हूं। आमतौर पे आपने इसे पढ़ा होगा, Ram started business with cash, with cash rupees five lakh. अच्छा जी, अब किन दो चीजों के ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है बच्चों, आओ पहले ये देखते हैं। मतलब इस ट्रांजैक्शन को करने का तरीका क्या है, पहले उसको सीख लेते हैं। सबसे पहला हमारा जो इफेक्ट पड़ रहा है, सबसे पहला हमारा इफेक्ट पड़ रहा है किसके ऊपर, राम्स कैपिटल के ऊपर, राम्स कैपिटल के ऊपर। तो ऐसा अकाउंटिंग इक्वेशंस के अंदर हम लोगों ने देखा था कि भाई अगर राम, अगर यहां पे इस तरीके की एंट्री है तो एक तरफ कैपिटल बढ़ रही है और दूसरी तरफ कैश बढ़ रहा है, तो एक इफेक्ट पड़ रहा है राम की कैपिटल के ऊपर और दूसरा इफेक्ट पड़ रहा है किसके ऊपर बच्चों, कैश के ऊपर, ठीक है ना। अब ये जो राम की कैपिटल है, राम कौन है सर, पर्सन है, तो इसके ऊपर पर्सनल अकाउंट के रूल लगने चाहिए। और कैश क्या है सर, कैश एसेट है, इसके लिए इसके ऊपर रियल अकाउंट के रूल लगने चाहिए। सर पर्सनल अकाउंट के रूल्स क्या कहते हैं, पर्सनल अकाउंट के रूल क्या कहते हैं, पर्सनल अकाउंट के रूल्स दो हैं मेरे पास में, एक डेबिट वाला एक क्रेडिट वाला, डेबिट क्रेडिट। तो क्या सिखाया था मैंने अभी पर्सनल अकाउंट के अंदर, डेबिट द रिसीवर और क्रेडिट द गिवर, ठीक है जी। अच्छा, रियल अकाउंट के रूल्स क्या कहते हैं, रियल अकाउंट के रूल्स कहते हैं debit what comes in, यानी कि जो आ रहा है उसको डेबिट कर दो, और क्रेडिट what goes out, जो जा रहा है उसको क्या कर दो, क्रेडिट कर दो। अब देखिएगा पूरी ट्रांजैक्शन के अंदर इस चीज को देखिएगा, राम्स कैपिटल, राम ने कैपिटल दी, किसको दी, बिजनेस को दी, तो राम क्या है जी, राम गिवर है, ठीक है। राम क्या है इस एंट्री के अंदर, गिवर है, तो मैं गिवर के ऊपर टिक लगा देता हूं। ओके, कैश, कैश बिजनेस को रिसीव हुआ तो हम अपने आप को बुक्स ऑफ अकाउंट जो है वो बिजनेस के बनते हैं, राम श्याम या मोहन के नहीं बनते। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है आपको। तो हमने सबसे पहले तो क्या देख लिया जी, राम गिवर है, राम ने, प्रोपराइटर ने या ओनर ने पैसा दिया बिजनेस को, तो राम कौन है, गिवर है। दूसरी चीज, कैश हमारा क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, कैश आ गया है, कैश आ गया है, तो डेबिट वर्ड कम्स इन, तो जो आया है उसको डेबिट साइड पे लिखूंगा। तो अब हमारी Journal Entry क्या बन जाएगी, हमारी Journal Entry बनेगी कि कैश को तो हम रखेंगे कहां पे, डेबिट में। बच्चों पहले डेबिट लिखा जाता है फिर क्रेडिट लिखा जाता है, ठीक है जी, यही रूल्स हम फॉलो करते हैं। तो मैं इसको किस तरीके से लिखूंगा, मैं लिखूंगा डेबिट, डेबिट में क्या लिखूंगा मैं, कैश। तो इसको मैं क्या बोलूं, कैश डेबिट और राम्स कैपिटल क्रेडिट। लेकिन इस तरीके से हम Journal Entry को नहीं लिखते, हम इसके लिए पर्सनली, अ, प्रॉपरली इसको अकाउंट का नाम देते हैं, ठीक है। तो आओ देखिए इसको हम कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे कैश अकाउंट डेबिट। हम क्या लिखेंगे, कैश अकाउंट डेबिट, और फिर थोड़ी सी जगह छोड़ करके डायगोनली हम लिखेंगे टू लगा करके, टू लगा करके Ram's capital account, to Ram's capital account, और अमाउंट कितना था, पांच लाख रुपए, पांच लाख रुपए डेबिट साइड पे और पांच लाख रुपए क्रेडिट साइड पे। इस तरीके से हमें सोचना है, इस तरीके से हमें Journal Entry फॉर्म करनी है। भाई सिंपल सी बात है, सबसे पहले ढूंढो वो दो चीजें जिनके ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है, उसके बाद में ढूंढो कि वो कहां कहां आती हैं, और फिर याद करो उन रूल्स को जो कि इसमें बताए गए थे। बस उसी तरीके से रूल्स को याद करके, तीन ही तो रूल्स हैं सिर्फ, उस तरीके से रूल्स को याद करके हमें डेबिट और क्रेडिट कहां कहां पे रखना है ये पता लग जाएगा और हमारी Journal Entry की फॉर्मेशन हो जाएगी। आइए एक और एग्जांपल लेते हैं। इसको आप लोगों ने I hope इसी तरीके से लिख लिया होगा अपनी कॉपी में। कॉपीज आप अच्छे से मेंटेन कीजिए, सारा का सारा हमें डाटा अपने पास रखना है सो that final examination में हमारे को कहीं कोई दिक्कत ना हो। चलिए मैं इसको यहां से रब कर देता हूं। एक और हम एग्जाम्पल लेंगे और उसको भी कुछ इसी तरीके से सोच करके फिर बनाएंगे। देखिए अगला जो है हमारे पास में, हमारे पास में जो अगला एग्जाम्पल है वो है पेड इलेक्ट्रिसिटी बिल्स। ऐसा आपने जनरली क्वेश्चंस के अंदर देखा होगा। नंबर टू ट्रांजैक्शन है पेड इलेक्ट्रिसिटी bills rupees twenty thousand, बीस हजार रुपए के इलेक्ट्रिसिटी बिल्स हमने पे कर दिए। तो ध्यान दो किस चीज के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। एक तो इलेक्ट्रिसिटी बिल्स के ऊपर, पहला इफेक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिल्स के ऊपर, ठीक है। दूसरा इफेक्ट किसके ऊपर पड़ेगा? कैश के ऊपर। इलेक्ट्रिसिटी बिल्स क्या हैं? इलेक्ट्रिसिटी बिल्स हमारे एक्सपेंडिचर्स हैं, और एक्सपेंडिचर्स हैं तो ये कहां आ जाएंगे? ये नॉमिनल अकाउंट के अंदर आ जाएंगे, ये नॉमिनल अकाउंट के अंदर आ जाएंगे। और नॉमिनल अकाउंट के मेरे रूल क्या कहते हैं? नॉमिनल अकाउंट के मेरे रूल क्या कहते हैं? Debit all expenses and losses और credit all incomes and gains. Okay, बस इसके आगे कुछ नहीं करना हमें। अब हमें दूसरी, दूसरे पॉइंट के पास जाना है। कैश क्या है? कैश है मेरा एसेट, और एसेट के ऊपर रूल्स लगते हैं रियल अकाउंट के। तो एसेट्स के ऊपर रियल अकाउंट के रूल लगेंगे, और रियल अकाउंट के रूल अभी पिछली ट्रांजैक्शन में भी हमने देखे थे। क्या देखा था? Debit what comes in, debit what comes in और credit what goes out, credit what goes out. Okay, ये हमने देखा था। अब देखिएगा, हमारे को ट्रांजैक्शन बनानी है, Journal Entry बनानी है। हमें क्या बनानी है? Journal Entry बनानी है इस ट्रांजैक्शन की। इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये बताइए एक्सपेंस है? हाँ जी एक्सपेंस है। तो क्या मैं डेबिट को टिक कर दूं? हाँ सर, आप डेबिट को टिक कर दीजिए। ठीक है जी, क्रेडिट को टिक नहीं करना हमें। ओके, दूसरा इफेक्ट है किस पे? कैश पे। कैश आया है या गया है? सर कैश गया है। कैश गया है तो क्रेडिट पे टिक कर देता हूं। तो मेरी एंट्री क्या बन जाएगी? मेरी एंट्री बन जाएगी electricity bills, electricity bills account debit to cash account. और अमाउंट कितना था? अमाउंट था ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड।